Hello guys, welcome back to my channel drama series. आज मैं आपको जिस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन के बारे में बता रही हूँ उस ड्रामा का नाम है दी घोस्ट ब्राइड। ये एक thriller horror supernatural drama है। अगर इस ड्रामा की रेटिंग की बात करें तो 7.7 आउट ऑफ 10 है। टोटल एपिसोड 6 है। तो फिर चलिए इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो कहानी की शुरुआत लीलैन के सपने से होती है, जहाँ पर लीलैन बहुत ही डरावना सपना देखती है, जिस चक्कर में उसकी नींद खुल जाती है। तो अम्मा कहती है, सुबह हो गई है, अब उठ भी जाओ, तुम्हारे पापा कब से तुम्हारी राह देख रहे हैं, तुम्हें नहीं पता आज कौन सा दिन है और हमें कहाँ जाना है। तो लीलैन कहती है, हाँ मुझे पता है, बस थोड़ी देर और सोने दो। तो अम्मा कहती है, तुम बहुत सो चुकी, जल्दी से तैयार होकर नाश्ते के टेबल पर आओ, समझी। आगे लीलैन नाश्ता कर रही होती है तो लीलैन के पापा थोड़े टेंशन में होते हैं। तो लीलैन अपने पापा से पूछती है, पापा आप इतने टेंशन में क्यों हो, क्या कुछ हुआ है? तो लीलैन के पापा कहते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, मैं बस थोड़ा हिसाब किताब देख रहा हूँ। कि तभी वहाँ पर अम्मा भी आ जाती है और लीलैन के पापा से पूछती है, क्या आप हमारे साथ मंदिर नहीं चलिएगा? तो लीलैन के पापा कहते हैं, मैं आज बहुत बिजी हूँ, इसलिए मैं तुम लोगों के साथ नहीं चल पाऊंगा, इसलिए तुम दोनों ही चली जाओ और मेरी तरफ से भी लीलैन की माँ के लिए एक अगरबत्ती जला देना, ठीक है? तो अम्मा कहती है, ठीक है सर। आगे अम्मा और लीलैन मार्केट होकर मंदिर जा रहे होते हैं कि तभी लीलैन की नज़र शादी वाले केक के पोस्टर पर पड़ती है। तो लीलैन उसे देखने लगती है। तो अम्मा कहती है, अब तुम्हें भी शादी के बारे में सोचना चाहिए। तो लीलैन कहती है, मैं अभी शादी के लिए रेडी नहीं हूँ, क्योंकि मैं अभी शादी के बोझ को उठाने के काबिल नहीं बनी, इसलिए मैं अभी शादी करना नहीं चाहती। तो अम्मा कुछ कहने ही वाली होती है कि तभी उधर से यूफई अपने बच्चे के साथ आती है और लीलैन को कहती है, तुम कैसी हो? तो लीलैन कहती है, मैं भी ठीक हूँ। कि तभी यूफई का बच्चा रोने लगता है। तो यूफई कहती है, अभी मेरा बच्चा रो रहा है, मैं तुमसे बाद में मिलने आऊँगी, अभी मुझे इसे चुप कराना होगा। तो लीलैन कहती है, कोई बात नहीं, तुम जाओ अपने बच्चे को चुप कराओ, लेकिन याद से मुझसे मिलने आना जरूर। तो यूफई कहती है, ठीक है, और ये कहकर यूफई वहाँ से चली जाती है। तो अम्मा लीलैन को कहती है, अगर बाई का रिश्ता तुम्हारे लिए आएगा तो क्या तुम बाई से शादी करोगी? तो लीलैन इस बात का कोई जवाब नहीं देती और वहाँ से चली जाती है। आगे लीलैन अपनी माँ को श्रद्धांजलि देती है और उनके लिए अगरबत्ती भी जलाती है और अम्मा को कहती है, अम्मा मेरी माँ का पुनर्जन्म हो गया होगा ना? तो अम्मा कहती है, तुम्हारी माँ बहुत ही अच्छी औरत थी और उनका पुनर्जन्म भी हो गया होगा, तुम टेंशन मत लो। तो लीलैन कहती है, पापा यहाँ पर अगरबत्ती जलाने इसलिए नहीं आए क्योंकि उन्हें अपने बिजनेस की टेंशन हो रही है ना। तो अम्मा लीलैन की बातों का कोई जवाब नहीं देती। आगे वो लोग वहाँ से जाने लगते हैं तो लीलैन तियान की तरफ देखती है। तो अम्मा कहती है, क्या हुआ, क्या तुम अपने दोस्त तियान के लिए भी अगरबत्ती जलाना चाहती हो? तियान अभी बहुत यंग था, उसे अभी नहीं मरना चाहिए था, लेकिन होनी को कौन टाल सकता है। तो लीलैन कहती है, हम इतने भी क्लोज नहीं थे कि मैं उसके लिए अगरबत्ती जलाऊं, और ये कहकर लीलैन वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ लीलैन के पापा अपने बिजनेस को लेकर टेंशन में होते हैं कि तभी उधर से लीलैन मंदिर से आती है तो उसे खाने की बहुत अच्छी खुशबू आ रही होती है। तो लीलैन किचन की तरफ चली जाती है। आगे वोंग सबके लिए खाना बना रहा होता है और खाना बनाते टाइम वो किसी से बात कर रहा होता है, जैसे कि उसके पास कोई भूत हो और वोंग उसी से बात कर रहा हो कि तभी वहाँ पर लीलैन भी आ जाती है और वोंग से पूछती है, आप किससे बात कर रहे हो? तो वोंग कहता है, मैं किसी से भी बात नहीं कर रहा, तुम्हें पता है ना मैं जब खाना बनाता हूँ तो मैं अपने आप से ही बातें करता हूँ, क्या तुम भूल गई? तो लीलन कहती है, आज बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, आप क्या बना रहे हो? तो वोंग कहता है, आज मैं तुम्हारा फेवरेट खाना बना रहा हूँ, इसलिए जल्दी से मुंह हाथ धोकर टेबल पर बैठो, मैं अभी खाना लगाता हूँ, ठीक है। आगे सभी खाना खा रहे होते हैं कि तभी अम्मा लीलैन के पापा को एक लेटर देती है।
तो
लीलैन के पापा उस लेटर को खोलते हैं तो अम्मा पूछती है, इस लेटर में क्या है? तो लीलैन के पापा कहते हैं, लिम परिवार ने हमें पार्टी में इनवाइट किया है और मुझे बहुत ही आश्चर्य हो रहा है कि उन लोगों ने हमें इनवाइट किया है, क्योंकि हमें मिले बहुत साल हो चुके हैं और मुझे नहीं लगा था कि उन लोगों को हम लोग याद भी होंगे। तो वोंग कहता है, एक महीने पहले तो उसके बेटे तियान की मौत हुई थी और वो लोग इतनी जल्दी पार्टी भी कर रहे हैं। तो लीलैन के पापा कहते हैं, ये बात तो मुझे भी समझ में नहीं आ रही, आखिरकार उन लोगों ने हमें इनवाइट क्यों किया है। आगे अम्मा लीलैन के पापा को कहती है, हमें इस पार्टी में जाना चाहिए क्योंकि अब लीलैन बड़ी हो गई है, हमें उसकी शादी के लिए कोई लड़का ढूंढना चाहिए और अगर हम लोग इस पार्टी में जाएंगे तो हमें वहाँ पर कोई ना कोई अच्छा लड़का जरूर मिलेगा लीलैन के लिए। तो लीलैन के पापा कहते हैं, मैं तो भूल ही गया कि हमारी बेटी बड़ी हो चुकी है, हमें उसके लिए एक अच्छा रिश्ता भी ढूंढना होगा। अच्छा हुआ अम्मा आपने मुझे ये सब याद दिला दिया। आगे लीलैन के पापा अम्मा को कुछ पैसे देते हैं ताकि अम्मा लीलैन के लिए कुछ अच्छे कपड़े खरीद सके पार्टी में पहनने के लिए। आगे अम्मा लीलैन को बाजार लेकर जाती है और उसके लिए एक अच्छा कपड़ा चूज करती है, पर उस कपड़े की कीमत बहुत ज्यादा होती है। तो अम्मा शॉपकीपर को कहती है, आप इस कपड़े को पैक कर दीजिए, मैं अभी पैसे लेकर आती हूँ। और अम्मा लीलैन को एक अजीब जगह पर लेकर जाती है और लीलैन को बाहर ही छोड़कर अम्मा घर के अंदर चली जाती है। कुछ देर बाद अम्मा उस घर से निकलती है और लीलैन को कहती है, अब वो ड्रेस तुम्हारा हुआ। और अम्मा उस शॉपकीपर को उस कपड़े का सारा पैसा देकर लीलैन के लिए वो कपड़ा खरीद लेती है। आगे वो लोग पार्टी में जाते हैं तो लीलैन पार्टी के वेन्यू को देखकर बहुत खुश होती है और अम्मा को कहती है, ये हॉल कितना बड़ा है और कितना सुंदर सजाया गया है ना अम्मा। वैसे अम्मा वो औरत कौन है? तो अम्मा कहती है, वो तियान की सौतेली बहन है। तो लीलैन कहती है, ये पहले से बहुत अलग नहीं लग रही? तो अम्मा कहती है, मुझे कोई आश्चर्य नहीं है कि ये बदल गई है। कुछ साल पहले इसकी माँ ने आत्महत्या की थी और उसके तुरंत बाद ही इसके इकलौते भाई की भी मौत हो गई। लोग तो इसके बारे में ऐसा कहते हैं कि मृत्यु के देवता इसका पीछा कर रहे हैं। कि तभी उधर से मैडम लिम आती है और उन लोगों का अच्छे से स्वागत करती है। तो मैडम लिम लीलैन को देखकर बहुत खुश होती है और लीलैन को कहती है, तुम जाओ पार्टी एंजॉय करो, ठीक है। आगे लीलैन के पापा मैडम लिम से ये बात पूछ ही लेते हैं कि आखिरकार उन लोगों ने उन्हें पार्टी में क्यों बुलाया है। तो मैडम लिम कहती है, हम लोग बहुत पुराने दोस्त हैं, ये बात अलग है कि हम लोग बरसों से नहीं मिले, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि अगर हम बरसों से नहीं मिले तो हम बाद में भी नहीं मिलेंगे। मैंने आप लोगों को अपनी फैमिली होने के नाते इनवाइट किया है, क्या मेरा इतना भी हक नहीं बनता? तो लीलैन के पापा कहते हैं, मेरे कहने का ये मतलब नहीं था। तो मैडम लिम कहती है, अच्छा छोड़िए, इस बात में क्या रखा हुआ है, आप पार्टी एंजॉय करिए, ठीक है। इधर लीलैन सबके साथ कढ़ाई करती है पर उससे कढ़ाई बिल्कुल नहीं होती। तो लीलैन को दूसरों की कढ़ाई देखकर अजीब महसूस होता है कि वो लोग इतना अच्छा कढ़ाई कर रहे हैं लेकिन वो नहीं कर पा रही, और लीलैन कढ़ाई छोड़कर वहाँ से जाने लगती है। तो मैडम लिम लीलैन को कहती है, क्या तुमसे कढ़ाई नहीं हो पा रही? तो लीलैन कहती है, मुझसे ये सब नहीं हो पाएगा क्योंकि मुझे ये सब नहीं आता। तो मैडम लिम लीलैन की कढ़ाई देखती है और उसे देखकर स्माइल करती है और लीलैन ये सब देखकर वहाँ से चली जाती है। आगे लीलैन पार्टी घूम रही होती है कि तभी उसे धीरे आवाज में कोई बुलाता है। तो लीलैन उसी आवाज का पीछा करते करते तियान के कमरे में चली जाती है। तो लीलैन तियान की तस्वीर देखती है और उसे श्रद्धांजलि भी देती है कि तभी कुछ नौकर तियान के कमरे की तरफ आ रहे होते हैं। तो लीलैन उन नौकरों से छुपने के लिए बेड के नीचे छुप जाती है। तो वहाँ उसकी मुलाकात लैंग से होती है। तो लीलैन लैंग को देखकर चिल्लाने ही वाली होती है, पर लैंग उसका मुंह बंद कर देता है और कहता है, अभी शांत रहो। आगे वो दो नौकर तियान को भोग लगाते हैं। तो उसमें से एक नौकर कहती है, अच्छा हुआ ये मर गया, ये हमेशा हम पर अत्याचार ही तो करता रहता था। तो दूसरा नौकर कहता है, अरे तुम ये क्या कह रही हो, अगर किसी ने सुन लिया तो बहुत बड़ा बवाल हो जाएगा। तो वो नौकरानी कहती है, यहाँ पर कोई नहीं है जो हमारी बात सुनेगा, क्या ये सुनेगा, ये ऑलरेडी मर चुका है और इसने हमें बहुत तंग भी किया था, अच्छा हुआ ये मर गया। और वो दोनों नौकर तियान को बुरा भला कहते हैं। आगे वो दोनों नौकर वहाँ से चले जाते हैं। तो लीलैन और लैंग बेड के नीचे से बाहर आते हैं। तो लीलैन लैंग से पूछती है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो और तुम कौन हो? तो लैंग भी लीलैन से सेम यही सवाल पूछता है। तो लीलैन कहती है, मैं यहाँ पर एक गेस्ट हूँ, तुम बताओ तुम कौन हो? तो लैंग कहता है, मैं यहाँ का एक नौकर हूँ। तो लीलैन कहती है, अगर तुम यहाँ के नौकर हो तो तुम बेड के नीचे क्यों छुपे थे? तो लैंग भी लीलैन से यही सवाल पूछता है। तो लीलैन कहती है, पहले तुम जवाब दो। तो लैंग कहता है, मैं बेड के नीचे सोने के लिए छुपा था क्योंकि मैं यहाँ पर काम करता हूँ और यहाँ पर मुझे बहुत ही मुश्किल से सोने को मिलता है, इसलिए मैं यहीं पर आकर सो जाता हूँ, समझी, अब तुम बताओ। तो लीलैन कहती है, मैं इस रूम में एक्सीडेंटली आ गई थी, इसलिए मैं नहीं चाहती थी कि कोई भी मुझे इस रूम में देखे, इसलिए मैं बेड के नीचे छुप गई थी। तो लैंग कहता है, ओ ऐसी बात है, अब तुम बताओ तुम यहाँ से पहले जाओगी कि मैं जाऊँ? तो लीलैन कहती है, मैं जा रही हूँ, और लीलैन वहाँ से चली जाती है। आगे बाई की एंट्री होती है और बाई लीलैन से मिलने आता है। तो लीलैन बाई को देखकर बहुत खुश होती है और लीलैन बाई से पूछती है, तुम हांगकांग से वापस कब आए? तो बाई कहता है, मैं एक महीने पहले ही आ चुका था। तो लीलैन कहती है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम एक महीने पहले ही आ चुके हो? तो बाई कहता है, मैं एक महीने पहले आया तो ज़रूर था, लेकिन मैं चाहता था पहले मैं सेटल हो जाऊं, उसके बाद ही किसी से मिलूं। तो लीलैन कहती है, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है कि अब तुम यहीं पर रहोगे? तो बाई कहता है, हाँ शायद अब मैं यहीं पर रहूँगा। तो लीलैन ये सुनकर बहुत खुश होती है। एक्चुअली लीलैन का बाई पर बचपन से ही क्रश होता है और बाई भी शायद लीलैन को पसंद करता है कि तभी वहाँ पर एक बंदा आ जाता है और बाई उसके साथ चला जाता है। लेकिन बाई जाने से पहले लीलैन को कहता है, मैं तुमसे बाद में मिलूंगा। तो लीलैन ये सुनकर खुश हो जाती है और बाई को ही देखती रह जाती है। इधर मैडम लिम लीलैन के पापा से पूछती है, लीलैन बड़ी हो गई है, क्या तुमने उसके लिए कोई रिश्ता देखा? तो लीलैन के पापा कहते हैं, अभी हम उसके लिए रिश्ता देख ही रहे हैं। तो मैडम लिम कहती है, अगर तुम लीलैन के लिए रिश्ता देख रहे हो तो क्यों ना तुम मेरे घर में लीलैन की शादी कर दो। तो लीलैन के पापा ये सुनकर खुश हो जाते हैं और कहते हैं, क्या आप बाई के साथ लीलैन का रिश्ता फिक्स करना चाहती हैं? तो मैडम लिम कहती है, नहीं, मैं बाई के साथ लीलैन का रिश्ता फिक्स करना नहीं चाहती, बल्कि तियान के साथ लीलैन की शादी करवाना चाहती हूँ। तो लीलैन के पापा और अम्मा ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं और लीलैन के पापा कहते हैं, आप मेरी बेटी की शादी एक भूत के साथ करवाना चाहती हैं? आपका दिमाग तो सही ठिकाने पे है ना, आप क्या बक रही हैं? तो मैडम लिम कहती है, तुम इस बारे में सोचो, तुम्हारा बिजनेस भी अच्छा नहीं चल रहा, अगर तुम अपनी बेटी की शादी मेरे बेटे तियान से करवा दोगे तो मैं तुम्हारे बिजनेस को फिर से खड़ा कर दूंगी, मुझे पता है कि तुम बहुत सारे कर्जे में डूबे हुए हो। तो लीलैन के पापा कहते हैं, चाहे मैं बर्बाद ही क्यों ना हो जाऊं, फिर भी मैं अपनी बेटी की शादी तुम्हारे मरे हुए बेटे से नहीं करवाऊंगा। अम्मा जाओ लीलैन को लेकर आओ, हम यहाँ से जा रहे हैं। तो अम्मा लीलैन को लेने के लिए चली जाती है। तो मैडम ली लीलैन के पापा को मनाने की कोशिश करने लगती है और कहती है, अगर तुम अपनी बेटी की शादी मेरे मरे हुए बेटे से करवा देते हो तो तुम माले माल हो जाओगे और तुम्हारी बेटी यहाँ पर रानियों की तरह राज करेगी। तुम्हारी बेटी को बस मेरे बेटे की बीबी बनकर पूरी जिंदगी यहाँ पर गुजारनी होगी, बस इतना सा ही तो उसे काम करना है और तुम्हारी बेटी की जिंदगी भी तो संवर जाएगी। एक बार इसके बारे में सोचना जरूर। आगे लीलैन के पापा लीलैन को इस बारे में सब कुछ बता देते हैं। तो लीलैन कहती है, अगर मैं उस भूत से शादी कर लूं तो क्या सच में आपका बिजनेस फिर से पहले जैसा हो जाएगा? तो लीलैन के पापा कहते हैं, मैं तुम्हें बचपन से जानता हूँ, जब तुम छोटी थी तो सबके साथ खेला करती थी, लेकिन जब तुम्हारी माँ की मौत हो गई तब से तुमने इस घर से बाहर जाना बंद कर दिया, लोगों के साथ खेलना बंद कर दिया ताकि मैं अकेला महसूस ना कर सकूं। लेकिन मेरी बेटी, मेरे लिए खुद को बर्बाद करना बंद करो और अपनी ज़िंदगी खुलकर जियो, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं तुम्हें उस भूतिया की दुल्हन बनने नहीं दूंगा, इसलिए तुम टेंशन मत लो, मैं कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लूंगा इन सबसे बाहर निकलने का, समझी। आगे लीलैन के पापा तीन दिनों के लिए बिजनेस ट्रिप पर जाते हैं ताकि वो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सके। आगे लीलैन सो रही होती है कि
तो तियान को सपने में अपनी माँ के साथ बिताए हुए पल याद आते हैं कि तभी उसी सपने में
सपने में तियान का सपना आता है और वो भी बहुत ही डरावना।
तो तियान उस सपने को देखकर अचानक उठ जाती है और वो सोचने लगती है कि आखिरकार उसे तियान के सपने क्यों आ रहे हैं। आगे लीलैन तैयार होकर नीचे आती है और अम्मा से पूछती है कि पापा कहाँ हैं, तो अम्मा कहती है तुम्हारे पापा तीन दिनों के लिए बिजनेस ट्रिप पर गए हैं, इसलिए उनकी चिंता मत करो और अपना ख्याल रखो, समझी। कि तभी वहाँ पर यू फई लीलैन से मिलने आती है और यू फई लीलैन से पूछती है क्या तुम बाई से मिली? तो लीलैन यू फई को बाई के बारे में बताती है कि वो एक महीने पहले ही हांगकांग से वापस आ गया है। तो यू फई कहती है ये तो तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छा मौका है, अब तुम बाई को अपने दिल की बात कह सकती हो और तुम दोनों अब एक भी हो सकते हो। और मुझे बताओ तुमने बाई से क्या क्या पूछा? तो लीलैन कहती है मेरी उससे ज्यादा बातें नहीं हो पाई, लेकिन मैं उससे बहुत कुछ पूछना चाहती थी कि हांगकांग में उसका दिन कैसा रहा, वो सुबह उठकर क्या करता था, शाम को क्या करता था और उसने मुझे मिस किया भी कि नहीं। कि तभी लीलैन के दरवाजे पर कोई आता है तो लीलैन दरवाजा खोलने जाती है तो उसके दरवाजे के बाहर बाई होता है। तो लीलैन बाई को देखकर बहुत खुश होती है। तो बाई लीलैन को कुछ मसाले देता है और कहता है ये मसाले मैंने हांगकांग से तुम्हारे पापा के लिए लाया है, अपने पापा को कहना इसे टेस्ट करके मुझे बताए कि इनका स्वाद कैसा था। तो लीलैन कहती है पापा अभी घर पर नहीं है, वो कुछ दिनों के लिए बिजनेस ट्रिप पर गए हैं। तो बाई लीलैन को कहता है क्या हम दोनों बाहर चल सकते हैं घूमने के लिए? तो लीलैन कहती है लेकिन यू फई घर पर आई है, मैं उसे अकेला छोड़कर कैसे जा सकती हूँ। कि तभी उधर से यू फई आती है और लीलैन को कहती है तुम मेरी टेंशन मत लो, मैं तो अब घर ही जा रही हूँ, तुम बाई के साथ अपना टाइम एंजॉय करो। और ये कहकर यू फई वहाँ से चली जाती है। आगे बाई और लीलैन बाहर घूमने जाते हैं तो बाई लीलैन को एक कंपास गिफ्ट करता है। तो लीलैन कहती है ये बहुत ही महंगा है, मैं इसे नहीं ले सकती। तो बाई कहता है ये मैं तुम्हें बहुत प्यार से दे रहा हूँ, प्लीज इसे ले लो। तो लीलैन कहती है क्या तुमने वो लेटर पढ़ा था? तो बाई कहता है हाँ मैंने वो लेटर पढ़ा था। तो लीलैन कहती है उस लेटर का कोई मतलब नहीं था, तभी मैं बच्ची थी और नादान भी, इसलिए उन सब बातों का कोई मतलब नहीं है और ना ही तुम उन सब बातों का कोई मतलब निकालना। तो बाई लीलैन को अपने दिल की बात कहने ही वाला होता है कि वो भी उसे पसंद करता है। कि तभी लीलैन बाई को बताती है कि उसके लिए एक रिश्ता आया है। तो बाई ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है और लीलैन से पूछता है क्या तुम्हें वो रिश्ता पसंद है? तो लीलैन कहती है मुझे नहीं पता कि मुझे वो रिश्ता पसंद है या नहीं, लेकिन मैं अपनी फैमिली के लिए कुछ भी कर सकती हूँ। अगर मेरे शादी करने से मेरे फैमिली की प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है तो मैं ये शादी ज़रूर करूँगी। तो भाई कहता है तुम सही कह रही हो, हमें हमेशा अपनी फैमिली को ऊपर रखना पड़ता है क्योंकि फैमिली से बड़ा कुछ भी नहीं होता। आगे बाई लीलैन को घर छोड़कर वहाँ से चला जाता है। आगे लीलैन घर के अंदर जाती है तो उसे पता चलता है कि उसके पापा की तबीयत खराब हो गई है। तो लीलैन अपने पापा के पास जाती है और डॉक्टर से पूछती है कि आखिरकार उसके पापा को क्या हुआ है। तो डॉक्टर लीलैन को बताते हैं कि उसके पापा की कंडीशन बहुत ही खराब है, लेकिन फिर भी मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा तुम्हारे पापा को ठीक करने की। ये लो कुछ मेडिसिन, इन्हें टाइम टू टाइम खिलाते रहना। अगर इनकी तबीयत फिर से खराब होती है तो मुझे बुला लेना, ठीक है? तो लीलैन डॉक्टर से फिर से पूछती है मेरे पापा ठीक तो हो जाएंगे ना? तो डॉक्टर कोई जवाब नहीं देते और वहाँ से चले जाते हैं।
तो अम्मा लीलैन को कहती है, तुम टेंशन मत लो, तुम्हारे पापा ठीक हो जाएंगे। तुम्हारे पापा बहुत ही स्ट्रांग आदमी हैं, वो इतनी जल्दी हार नहीं मानेंगे, समझी? तो लीलैन पूरी रात अपने पापा की देखभाल करती है और देखभाल करते करते वहीं पर सो जाती है। तो लीलैन को फिर से तियान का सपना आता है और तियान सपने में लीलैन को उससे शादी करने को कहता है। तो लीलैन तियान का इतना भयानक रूप देखकर पूरी तरह डर जाती है और चिल्लाकर नींद से उठती है। तो अम्मा लीलैन को चिल्लाते हुए देख लेती है और लीलैन से पूछती है, क्या तुमने कोई बुरा सपना देखा? तो लीलैन अम्मा को सारी बातें बताती है कि वो कुछ दिन से तियान के सपने देख रही है। तो अम्मा ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है और कहती है, तुम उस मरे हुए तियान के सपने देख रही हो कब से? तो लीलैन कहती है, जब से मैं उस पार्टी से वापस आई हूँ तब से मुझे तियान के सपने आ रहे हैं। अम्मा मुझे बहुत डर लग रहा है, प्लीज कुछ कीजिए और मेरा इन सपनों से पीछा छुड़वाइए। तो अम्मा लीलैन को एक जादू टोने वाले के पास लेकर जाती है। तो वो जादू टोने वाला लीलैन को एक ताबीज देता है और कहता है, इस ताबीज को अपने पास रखने से तुम्हें कभी भी भूत के सपने नहीं आएंगे। तो लीलैन ये सुनकर खुश हो जाती है। तो वोंग उस ताबीज को लीलैन के कमरे के बाहर टांग देता है। तो लीलैन वोंग से पूछती है, आपको कैसे पता इस ताबीज को यहाँ पर लटकाना चाहिए? तो वोंग कहता है, मैंने कुछ आदमियों को ऐसा करते हुए देखा था, इसलिए मुझे पता है। तो लीलैन वोंग से पूछती है, क्या इस ताबीज के रहते हुए मुझे बुरे सपने नहीं आएंगे? तो वोंग कहता है, तुम टेंशन मत लो, तुम्हें बुरे सपने नहीं आएंगे, जाओ आराम से सो जाओ। आगे लीलैन आराम से जाकर सो जाती है। तो उसे फिर से तियान के सपने आते हैं। तो लीलैन तियान को अपने सामने देखकर पूरी तरह डर जाती है। तो तियान कहता है, तुम्हें क्या लगता है ये जादू टोना मुझ पर काम करेगा? बिल्कुल भी नहीं, जिसने भी तुम्हें ये ताबीज दिया है उसने तुम्हें ठगा है। और तियान लीलैन के सामने उस ताबीज को जला देता है। तो लीलैन ये देखकर और डर जाती है। तो तियान लीलैन को कहता है, तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी। तो लीलैन कहती है, चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुमसे कभी भी शादी नहीं करूंगी। तो तियान कहता है, फिर ठीक है, अपने पापा को ऐसे ही मरते देखो। तो लीलैन कहती है, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? तो तियान कहता है, मैंने तुम्हारे पापा की आत्मा को नर्क लोक में भटकते हुए देखा है। अगर तुम्हारे पापा की आत्मा जल्दी तुम्हारे पापा के शरीर में वापस नहीं आई तो तुम्हारे पापा की आत्मा वहीं पर भटकती रहेगी और उनका कभी भी पुनर्जन्म नहीं होगा। तो अब तुम ही डिसाइड करो कि तुम मुझसे शादी करोगी या अपने पापा को ऐसे ही मरते हुए देखोगी। तो लीलैन अपने पापा की ऐसी हालत नहीं देख पाती और कहती है, प्लीज मेरे पापा की हेल्प करो। तो तियान कहता है, जब मैं ऐसे तड़प रहा था क्या मेरे किसी ने हेल्प की थी? तो लीलैन कहती है, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? तो तियान कहता है, मेरा मर्डर हुआ है। तो लीलैन ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है और कहती है, तुम्हारी मौत तो बीमारी की वजह से हुई थी ना? तो तियान कहता है, नहीं, मेरी मौत बीमारी की वजह से नहीं हुई थी, बल्कि मुझे जहर दिया गया था। तो लीलैन तियान को कहती है, अगर मैं तुम्हारे अपराधी को ढूंढने में तुम्हारी मदद करूंगी तो क्या तुम मेरे पापा की आत्मा को मेरे पापा के शरीर में डाल दोगे? तो तियान कहता है, मैं पहले ही मर चुका हूँ और इस बात में कोई दम नहीं है, तो मैं तुम्हारी हेल्प क्यों करूँ? तो लीलैन कहती है, क्या तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारा कातिल खुलेआम घूम रहा है और मजे कर रहा है, क्या तुम उसे सबक सिखाना नहीं चाहते? तो तियान ये सुनकर गुस्से में आ जाता है और कहता है, जिसने भी मुझे मारा है मैं उसे सबक सिखा कर रहूंगा और उसकी जिंदगी जहन्नुम बना कर रहूंगा, समझी? तो लीलैन कहती है, इसलिए तो मैं कह रही हूँ, मैं तुम्हारे कातिल को ढूंढने में तुम्हारी हेल्प करूंगी, इसके बदले तुम्हें भी मेरी हेल्प करनी होगी। तो तियान कहता है, ठीक है मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा, लेकिन तुम्हारे पास सिर्फ दस ही दिन है, तुम्हें इस दस दिन में ही उस कातिल को ढूंढना होगा। तो लीलैन ये सुनकर शॉक्ड हो जाती है और कहती है, मैं दस दिन में उस कातिल को कैसे ढूंढूंगी? तो तियान कहता है, तुम्हारे पास बस दस ही दिन है, क्योंकि दस दिन के बाद तुम्हारे पापा की आत्मा हमेशा के लिए नर्क लोक में कैद हो जाएगी, इसलिए तुम्हें इस दस दिनों में ही मेरे कातिल को ढूंढना होगा। तो लीलैन कहती है, फिर ठीक है, बताओ उस दिन क्या हुआ था? तो तियान कहता है, उस दिन मैं नहा धोकर रात के खाने के लिए टेबल पर बैठा था और उस दिन मेरा फेवरेट खाना भी बना था और सारी फैमिली मिलकर नाश्ता कर रही थी और मेरे खाना खाने के बाद नौकरों ने मुझे एक स्पेशल चाय परोसी थी और मैंने उस चाय को पिया। पहले तो मैं ठीक था, लेकिन कुछ देर बाद मुझे तेज बुखार हो गया और मुझे बहुत सारी उल्टियाँ भी होने लगी और मेरी उल्टियाँ बंद ही नहीं हुई और उसके बाद मैं बेहोश हो गया। तो लीलैन कहती है, उस दिन टेबल पर जो जो भी था और जिसने तुम्हें खाना परोसा, इसका मतलब उसी में से कोई तुम्हारा अपराधी है जिसने तुम्हें जहर दिया। क्या तुम बता सकते हो तुम्हारे मरने के बाद सबसे ज्यादा फायदा किसे होगा? तो तियान कहता है, मेरे मरने के बाद वो एकमात्र व्यक्ति है जो लिम परिवार का वारिस बनेगा और उस इंसान की बहुत लंबे समय पहले से मेरे पैसों पर नजर है और वो इंसान कोई और नहीं मेरा बड़ा चचेरा भाई बाई है। तो लीलैन जैसे ही बाई का नाम सुनती है तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और यहीं पर एपिसोड वन खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।